तो कल रात डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर nna than case kodu नाम की malayalam film hindi dubbed में देखी। फिल्म की story courtroom drama plus comedy type की है। ये फिल्म मुझे काफी अच्छी लगी है, जिसका कारण है फिल्म को एकदम रियल बनाया है। फिल्म में सबकी एक्टिंग भी एकदम रियल है। फिल्म में वो सब कुछ है जो एक फिल्म को अच्छा बनाती है। फिल्म की स्टोरी काफी यूनिक है, जो केस दिखाया है उसे देखकर मजा आएगा। फिल्म का स्क्रीन प्ले दमदार है और म्यूजिक भी परफेक्ट लगा है। फिल्म में कुंचाको बोबन, पीपी कुन्हीकृष्णन और राजेश माधवन की एक्टिंग काफी अच्छी लगी है। सिर्फ 10 मिनट के रोल में राजेश माधवन ने बेहतरीन काम किया है। फिल्म का इंट्रो भी मुझे अच्छा लगा है। फिल्म की स्टार्टिंग थोड़ी स्लो लग सकती है और फिल्म को देखते वक्त थोड़ा पैशन रखना पड़ेगा। फिल्म के हिंदी डब सॉन्ग्स मुझे उतने खास नहीं लगे और फिल्म की हिंदी डब ठीक ठाक लगा है, जिसके कारण कुछ सीन में कॉमेडी उतनी अच्छी हिंदी डायलॉग्स में नहीं थी। इसकी वजह से कुछ लोगों को ये फिल्म पसंद भी ना आए। फिल्म की कॉमेडी वाकई में अच्छी है और फिल्म एक सोशल मैसेज के साथ एंटरटेन भी करेगी। अब फिल्म के क्लाइमैक्स की बात करूं तो वो वाकई में बढ़िया था। कुछ भी बोलूंगा तो स्पॉइल हो जाएगा। Overall nna than case kodu film fantastic है, जिसे एक बार तो फैमिली के साथ देख सकते हो। इस फिल्म को मैं फाइव स्टार में से फोर स्टार दूंगा। अगर आपने इस फिल्म को देखा है तो आपको कैसी लगी है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।